रातपुर कॉलोनी पिंजौर में एक व्यक्ति का व्हाट्सएप हैक कर बनाया ग्रुप, हैकरों ने मांगने शुरू किए पैसे, साठ हजार रुपयों की हुई धोखाधड़ी, साइबर क्राइम को दी शिकायत। रातपुर कॉलोनी के रहने वाले रमेश जैलदार ने वीरवार को बताया कि उसका बेटा बीमार था और पंचकुला एक प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट था। जब वह हॉस्पिटल से घर वापस अपने बेटे को लेकर आया तो किसी ने मेरा व्हाट्सएप हैक कर लिया और व्हाट्सएप पर मेरे मोबाइल कॉन्टैक्ट के ग्रुप बनाकर सभी को मैसेज छोड़ दिया कि उसके बेटा बीमार है और वह अपनी अभी कॉल नहीं कर सकता और अकाउंट में जल्दी से धनराशि डाल दो। रमेश जैलदार ने बताया कि मैसेज पढ़कर दो जनों ने हैकरों द्वारा दिए गए बैंक खातों में पैसे डालने शुरू कर दिए। इस तरह से कुल साठ हज़ार रुपयों की हैकरों ने व्हाट्सएप के जरिए ठगी कर उनके जानकारों से पैसे निकलवा लिए। रमेश जैलदार ने बताया कि वीरवार की रात तक भी उसके ग्रुप में फेक मैसेज आने शुरू हो रखे हैं और इस दौरान उन्होंने पिंजौर पुलिस को भी शिकायत दी तो उन्होंने साइबर क्राइम के पास मामला भेज दिया। रमेश जैलदार ने बताया कि मोबाइल हैकरों द्वारा वीरवार की रात तक मैसेज डाले जा रहे थे और उनके जानकारों से पैसों की डिमांड की जा रही थी। उनकी ओर से भी मैसेज भेजकर और फ़ोन कर पैसे न देने की बात की जा रही है। रमेश जालदार ने बताया कि वह मोबाइल हैकरों से बहुत परेशान हो चुका है और साइबर क्राइम में शिकायत देने के बाद भी हैकरों के हौसले इतने बढ़े हुए हैं, अभी तक मोबाइल पर मैसेज भेजने का सिलसिला जारी है और साइबर क्राइम पुलिस भी कुछ नहीं कर रही और वह उसके मोबाइल व्हाट्सएप का भी गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। रमेश जालदार ने पिंजौर पुलिस और साइबर क्राइम विभाग से इस ओर जल्द ठोस कदम उठाने की मांग की है ताकि कोई और इन हैकरों के हत्थे चढ़ने से बच सके। इन दिनों हैकरों द्वारा ऑनलाइन ठगी करने का सिलसिला पिंजौर और कालका में बढ़ता जा रहा है। यदि समय रहते इसे ना रोका गया तो किसी का भी काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है।